नमस्कार आप देख रहें इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजया दो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों भारत में इस समय तरह से सरकार बनाम ट्विटर हो चुका है सरकार नया IT रूल्स लेकर आई है ट्विटर का कहना है कि इस नियम में कुछ ऐसी बाते हैं जिससे यूजर्स के फ्री स्पीच के साथ खिलवार हो सकता है दिली पुलिस ने ट्विटर के दफ्तर पर छापा मारा ग एक तरह का वार चल रहा है हाला कि IT रूल्स के इसलिए सरकार ने टेक कमपनियों को 25 मई तक का समय दिया था जो खतम हो चुका है कुल मिला कर ये है कि अब भी सरकार बनाम ट्विटर हो चुका है ऐसा उधारन पिछले साल अमेरिका में भी मिला था जो इससे थोड़ा अलग पिटर बनाम सरकार की सबसे बड़ी वजह हर देश में censorship रहा है क्योंकि वहाँ देश की सरकारों ने किसी ना किसी तरह के तब कि अमेरिके प्रेसिडेंट दूनल ट्रम्प खुले तोर पर ट्विटर के खिलाफ को लेके कहीं और रहाल कि एक आकाउंट प्रेटर के प्लेतफरोंसे हटा दिया पिछले साल जून में ट्विटर ने डॉनाल ट्रम्प के ट्विट वीडियो में भी Manipulated Media का लेबल लगाया था इसके बाद लगा था ट्विटर ने डॉनाल ट्रम्प के Controversial ट्विट्स पर लेबल लगाना सुरू कर दिया अमेरिका में भले ही वहां के तब की प्रेसिडेंट टॉनाल टरंप के साथ ट्विटर के लड़ाई हुई लेकिन वहां ट्विटर बैन ही हुआ क्योंकि वहां का जो कानून है उसे ट्विटर फॉलो करता है और इसके अलावा ट्विटर अपने बनाए हुए स्टैंडर्ट को हर देश में फॉलो भी करता है इसमें फ्रीडव ओफ स्पीच को कम्पनी काफी आगे रखती है और यही बज़ा थी कि अमेरिका पैसिडेंट तक के ट्विट को कम्पनी ने फिक न्यूस का लेबल दे दिया पुर्वा अमेरी की राश्टपती ट्रम्प ने ऐसे कई ट्विट किये थे जिसमें अपने हिंसक समर्थकों को देश फक्त कहा था ट्रम्प के सैक्रो हिंसक समर्थक अमेरी की कॉंग्रेस के कापिटल बिल्डिंग में खुज गए थी अर जम कर हिंसा किया इसके बाद पुर्वा मेरी की राश्टपती ट्रम्प की ट्विटर अकाउंट को हमिशा के लिए बैन कर दिया गया इरान सुप्रेम एतोला अली खमेनी का अकाउंट भी ट्विटर ने ट्रम्प के समर्थन में ट्विट करने पर बैन कर दिया था बाद में खबर आई ये अकाउंट स्पैम खला रहा था और फेक अकाउंट बनाने के लिए सस्पेंड किया गया कुछ ऐसे भी देश है जहां डिजिटल नेमो कुछ सक्त किया जा रहा है लेकिन कंपनी ने कोई रिस्पॉंस नहीं दिया है रसिया, मेमार, पुलैंड, टर्की में डिजिटल रूल को सोशल मीडिया कंपनियों के लिए टाइट किया जा रहा है लेकिन ट्विटर ने इस पर अभी तक कुछ नहीं कहा है ब्रो रिपोर्ट आईपेन लेकिन ट्विटर आईपेन